हरुमान चालीसा की बड़ी interesting story है, जो जादा लोगों को नहीं पता है, बहुत सारे लोग नहीं जानते की हरुमान चालीसा बनी कैसे, ये जो तुलसी दाजी ना हरुमान चालीसा लिखी है, बड़ी historic event है, बलकि मज़ी की बात है की warrior estate, Cambridge University में British writer है, उन्होंने इस story को लिखा है मैं किवल इंडियन राइटर्स की बात नहीं करा और एक फिलिप लुटगिंडॉफ जिन्होंने आक्सफुड युनिवर्सिटी ने इस किताब को छापा है हनुमान टेल ते मैसेज अफ डिवाइन मॉंकी ये किताब आक्सफुड युनिवर्सिटी प्रेस ने छापी है कुछ समय पहले फिलिप को वालमी की अवार्ड भी दिया गया था इस देश में तो इन्होंने हनमान चाली सका इतिहास लिखा है एक बार क्या हुआ बनारस की घटना है तुलसिदाज जी महाराज बैठे थे बनारस में तो किसी नव शादी हुई थी अभी पती की मृत्य हो गई उसकी शव यात्र जा रही थी बनारस का तो घाट फेमस है तो तुलसिदाज जी के सामने से जब जा रही थी तो तुलसिदाज जी की वो कुछ लोगों में और उसकी पत्नी में बड़ी श्रद्धा थी संत में संत तो सब कर सकते है तो चरणों में गिर गई तो तुलसिदाज जी बोले भई राम जी का नाम लो अब क्या हो सकता है राम नाम लो फिर भी उसका इतना भरोसा पक्का था कि तुलसीदाजी बैठके नाम किर्टन करते रहे और श्री राम जैराम श्री राम जैराम जब करते रहे तो थोड़ी देर में वो पती उठ गया ये चमतकार हुआ वो पती एकदम उठ गया अब whatsoever जो भी कह लीजे कि वो मर गया था या जो भी था पर बात ये सामने हुई कि नहीं मरा था बेहोश था this will not go into that logic बट वो उठ गया उठ गया तो सब चौंगर तुलसीदाजी की महिमा चारों तरफ पहलने लगी सब गाने लगी सब सोचने लगी कि ये क्या बात तब उस समय कुछ हिंदू मंत्री उची पोष्ट पे थे अखवर के राज में जिसमें एक नाम था टोडर मल का खाने खाँ भी एक नाम था ये सब कुछ थे जो अपने हिंदू समाज के लोग थे पर उचे स्टेटस टोडर मल जी ने ही साहिबजादियों की शेहिदी पे जो मुद्राएं दान की थी दुनिया के सबसे महिंगी जगव सबसे महिंगी जी तो उनके माध्यम से पता चला है अखवर को कि कोई एक संत है बनारस में जो ऐसा काम कर गया चमतकार कर गया तो अखवर ने का एच्छा ऐसे का तो हमें इल्म लेना चाहिए और उनको बुलाया जाए तो सैनिकों को भेजा हाला कि उसको इतनी आदत नहीं थी कि किसी संत को कैसे बुलाया जाता है तो सैनि जाके तुलसिदास से बोले हो चलो बादशाह ने बुलाया तुलसिदास जी अब भई संत को बुलाने के एक तहजीब होती है और वो बिचारे बात तो नीचे वाले लोग अपने हिसाब से करते हैं तो तुझा चुझे मुझे वहाँ क्या जरूरत है जाने की मेरे को तो कोई मिलने की आवश्रक्ता नहीं है मैं कभी आया उस तरफ तो मिल लूँगा नॉर्मल बात है ये बात जब अखर को पता चली तो इतना बड़ा बादशा बुरा मन गया मेरे नियोते पर नहीं आया ले आके उसको बंदी बना के लाया जाए तो बंदी बना करके लाया गया खड़े कर दिया तुलसिदाज को अख्वर की दरवार में तो कहा हमने सुनाए कि तुमने對 मुर्दे को जिंदा किया चमतकार हमको भी देखा तो स्साघा हो ले मेरे को तो कुई चमतकार निया था मैं तो भगवान कर नाम ले रहा था तेरा वो नाम लिया बचाता है कि नहीं तो तुलसिदाजी को जेल में डाला जिस दिन जेल में डाला तुलसिदाजी क्या करें वो तो प्रसन्न हो गए विपत्ती को समस्या को तपस्या में बदल देना भक्ती है रोते नहीं रहे तुलसिदाजी उसे बैठे क्या करूँ तो उन्होंने सबसे पहले चौपाई लिखी ये आयोध्या कांड का मंगला चौपाई लिखी फिर रोज एक एक चौपाई लिखते गए चालीस दिन तक उनके मन में ये चौपाईयां प्रगट होती रही और वो रोज एक एक लिखते गए लिखते गए लिखते गए जो चालीसवा दिन हुआ तब उस समय पूरे उस समय अखवर फत्यपुर सीकरी में था आगरा के पास पूरे फत्यपुर पे बंदरों ने हमला कर दिया यह मैं आपको विलियम और फिलिप की कहानी सुना रहा हूँ जो उन्होंने लिखी आउक्सफोर्ड युनिवर्सिटी प्रेस में आजकल लोग कहते हैं वहाँ से बाता है तो परमानित बात लगेगी अपनिया की बातों को ऐसी कहते हैं मित है उन्होंने ये लिखाए जॉक्सफोर्ड ने इतिहासिग घटना है क्योंकि इससे रिलेटर एक फरमान भी जाहरी किया था अकबर ने जो कि हिस्टरी में मौजूद है इसलिए ये घटना करें कि हज्जानों बंदर आ गए और वो इतने एग्रेसिव बंदर आ गए कि का व्यक्ति होता है जब उसने ये देखा ये हो रहा है तो अकबर को ख़वर भेजी कि तुस्से कोई बहुत बड़ी गलती हुई है ये खुदा का रब का कोहराम है ये बुरा करम याद कर आए कि तैने कुछ किया है गलत क्या किया अब राजा के लिए तो रोजी कोई ने किसी को सजा दीता था उसको तो याद नहीं था रहे तो नौम तब उसको याद आए कि चालीस दिन हो गए एक मैंने सादू संत की प्रती ऐसा अभिमान देखाया था तो कहते है अकवर खुद गया तुलसिदाजी से माफी मांगे कि मुझसे भूल हो गई आप कुषमा करिए तुलसिदाजी ने जैसे उपर देखकर हाच जोड़ा दीरे-दीरे सब बंदर भाप चले गए एकदम से वहां से बापस लौट गए सब लौट गए तो उसके मन में श्रद्धा और जगए तो उसके मेरे लिए क्या आग गया है मैं क्या पश्चात आप करूँ तो तुलसिदाजी ने उसको आग गया दी कि तो इसी समय फतेपुर छोड़ कर चला जाए तब फ परमानजारी किया गया कि कोई भी राम और हनुमान के भक्तों को मेरे राज्य में तकलीफ नहीं दी जाए और नहीं दी गई फिर बाद में औरंग जेब का जब काल आया तब बहुत चीजें अलग घटना घटी वह हम सिखिजम के इतिहास में पढ़ते हैं हिंदुईजम के इतिहास में भी पढ़ते हैं तब उस समय ये हनुमान चालीसा का हनुमान जी तुलसिदाज जी के द्वारा जनम किया गया ये हनुमान चालीसा की एक बहुत बड़ी घटना है जिससे वह विश्व में और फिर एक इतनी बड़ी किंग्डम में जब इनिफ्लुएंस हुआ जी वक्तिकाल में तो बहुत सारे जनु है पर जब एक राज़ाई किसी को समर्पित हो गया तो फिर तुलसिदाज जी का इन्फ्लुएंस गोस्वामी जी का पूरे नौथ इंडिया में देरे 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 चारों तरफ व्यापत होने लेगा दोहा और चौपाई इससे यु वड़े अमेरिकन्स को भी स्पिरिच्वली कांशस किया है उन्होंने केवल दोई चीज तो की वहनुमान चालीसा करते थे और जो उनके पास आता था उससे कहते थे राम का नाम दे इतना बड़ा सिद्धम हात्मा कोई नहीं बता रहा था कि तू यहां जाके पुडिया बा प्रश करना तो आपको मैक्सिममम ब्रह्मचार है सेली बेसी अचीव क्योंकि हुआनमान जी ब्रह्मचारी है सेली सबका नेचर होता है ने गौड का सबका नेचर है श्री कृष्ण है वन्शी वजा रहे है म्यूजेक पोईट्री यह सब प्रेम यह श्री कृष्ण को मैं कहे रहा हूं चालीस मां चरण आएगा नहीं कि हनमान जी सामने खड़े हो जाएगे